सुल्तानपुर से इस वक्त की बड़ी खबर, अधिवक्ता संघ के 100 वर्ष पूरे, आज शताब्दी समारोह का होगा आयोजन। विधि एवं न्याय मंत्री ब्रजेश पाठक रहेंगे मौजूद। हाईकोर्ट के न्यायमूर्ति चंद्रधारी सिंह भी होंगे शामिल। राम नरेश त्रिपाठी हॉल में होगा आयोजन। तो सुल्तानपुर से हम आपको इस वक्त की बड़ी खबर बता रहे हैं, जहां अधिवक्ता संघ के 100 वर्ष पूरे हो गए हैं। विधि एवं न्याय मंत्री ब्रजेश पाठक रहेंगे मौजूद। हाईकोर्ट के न्यायमूर्ति चंद्रधारी सिंह भी होंगे शामिल। राम नरेश त्रिपाठी हॉल में होगा आयोजन। तो ये खबर हम आपको सुल्तानपुर से बता रहे हैं, जहां अधिवक्ता संघ के आज 100 साल पूरे हो चुके हैं। वहीं इस आयोजन का एक आयोजन रखा गया है शताब्दी समारोह के उपलक्ष्य में। तो इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं हमारे संवाददाता अजय श्रीवास्तव। तो अजय जी, जिस तरह से आज अधिवक्ता संघ के 100 साल पूरे हो गए तो वहां पर किस तरह का आयोजन किया जा रहा है?
जैसे मैं आपको बता दूं तो सुल्तानपुर में आज अधिवक्ता संघ के 100 वर्ष पूरे होने पर सुल्तानपुर राम नरेश त्रिपाठी सभागार में एक आयोजन रखा गया है, जिसमें अधिवक्ता संघ के न्यायमूर्ति जो चंद्रधारी सिंह है वो आज सुल्तानपुर पहुंचेंगे। और पहुंचने पर अधिवक्ताओं द्वारा उनका जोरदार स्वागत करने का रखा गया है और यहाँ पे अधिवक्ताओं में हर्ष उल्लास का माहौल है और बहुत भीड़ भाड़ का माहौल है। यहाँ पे सुरक्षा व्यवस्था भी रखी गई है और अधिवक्ता सभी मौजूद है सारे।
जी, तो बहुत बहुत धन्यवाद अजय जी आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो ये खबर हम आपको सुल्तानपुर से बता रहे हैं, जहां पर अधिवक्ता संघ के 100 साल पूरे होने पर आयोजन रखा गया है। आपको बता दें कि इस खबर पर हमारे साथ अभी जुड़े थे अजय श्रीवास्तव, जिन्होंने बताया कि इस कार्यक्रम में सुरक्षा के पूरे व्यवस्था की गए हैं, सुरक्षा के सभी तरह के इंतजाम किए गए हैं। साथ ही कोविड जिस तरह से बढ़ रहा है उसको देखते हुए भी वहां पर सभी तरह के प्रोटोकॉल्स को पालन करने की भी सभी व्यवस्था की गई है। तो ये बड़ी खबर सुल्तानपुर से है, जहां पर अधिवक्ता संघ के 100 साल पूरे होने पर एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। शताब्दी समारोह का आयोजन किया जा रहा है सुल्तानपुर में। साथ ही आपको बता दें कि विधि एवं न्याय मंत्री ब्रजेश पाठक इस कार्यक्रम में मौजूद रहेंगे। तो वहीं हाईकोर्ट के न्यायमूर्ति चंद्रधारी सिंह भी इस आयोजन में शामिल होंगे। आपको बता दें राम नरेश त्रिपाठी हॉल में आयोजन किया जा रहा है। तो ये बड़ी खबर सुल्तानपुर से है, जहां पर अधिवक्ता संघ के 100 साल पूरे होने पर बड़ा आयोजन किया जा रहा है।
वहीं इसी बीच बिहार से इस वक्त की बड़ी खबर, बिहार में फिर फूटा कोरोना बम। पिछले 24 घंटे में कोरोना के 662 नए केस, पटना में सबसे ज्यादा मामले। तो बिहार से हम आपको इस वक्त की बड़ी खबर बता रहे हैं, जहां पर कोरोना का जो ग्राफ है वो लगातार बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। बिहार में भी लगातार कोरोना के मामले जो हैं वो लगातार बढ़ते जा रहे हैं। आपको बता दें पिछले 24 घंटे में कोरोना के 662 नए मरीज मिले हैं। तो ये बड़ी खबर बिहार से है, जहां पर कोरोना के जो मामले हैं वो लगातार बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। 24 घंटे में आपको बता दें 662 नए कोरोना मरीजों की जो संक्रमित मरीजों के पुष्टि हुई है। तो ये बड़ी खबर हम आपको बिहार से बता रहे हैं, जहां पर लगातार कोरोना के जो मामले हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। तो वहीं इसी बीच दिल्ली से इस वक्त की बड़ी खबर, सेंट स्टीफन कॉलेज के 13 छात्र संक्रमित, 2 अन्य लोग भी कोरोना संक्रमित। तो ये बड़ी खबर दिल्ली से हम आपको बता रहे हैं, जहां पर कोरोना के बढ़ते मामलों में एक बार सेंट स्टीफन कॉलेज में 13 छात्र संक्रमित पाए गए हैं, उसके साथ ही 2 अन्य लोग भी कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। तो ये बड़ी खबर दिल्ली से हम आपको बता रहे हैं, जहां पर सेंट स्टीफन कॉलेज के 13 छात्र कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं, साथ ही अन्य 2 लोग भी कोरोना की चपेट में आए हैं। तो ये बड़ी खबर दिल्ली से, जहां सेंट स्टीफन कॉलेज के 13 छात्र कोरोना संक्रमित हुए हैं, 2 अन्य लोग भी कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। तो ये बड़ी खबर हम आपको दिल्ली से बता रहे हैं। जिस तरह से प्रदेश में कोरोना का कहर बढ़ता था, वहीं उसी बीच दिल्ली में भी लगातार कोरोना का कहर बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। लगातार दिल्ली में भी कोरोना का कहर जो है वो बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। आपको बता दें सेंट स्टीफन कॉलेज के 13 छात्र संक्रमित पाए गए हैं, तो वहीं अन्य लोग भी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। तो ये बड़ी खबर हम आपको दिल्ली से बता रहे हैं, जहां दिल्ली में भी लगातार कोरोना का जो ग्राफ है वो बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है।
वहीं इसी बीच इस वक्त की बड़ी खबर, बीजेपी राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा का बयान, कांग्रेस पर जनता को विश्वास नहीं, कांग्रेस जहां जाएगी घोटाला करेगी, कांग्रेस डूबते तैराक की तरह है, असम की जनता बीजेपी के साथ है, कांग्रेस ने हजारिका को Bharat Ratna क्यों नहीं दिया, कांग्रेस मानसिक दिवालियापन की शिकार, कांग्रेस सिर्फ घोटालों की गारंटी दे सकती है, कांग्रेस नेता पर्यटक की तरह आते हैं। तो ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, जहां बीजेपी राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने एक बड़ा बयान दिया है कांग्रेस पर निशाना साधते हुए। उन्होंने बताया कि कांग्रेस जहां जाएगी वहां वो सिर्फ घोटाला ही करेगी, तो वहीं कांग्रेस डूबते तैराक की तरह है। तो इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ चुके हैं हमारे सहयोगी अजय सिन्हा। तो अजय जी, क्या कुछ पूरा मामला है?
देखिए, जेपी नड्डा ने बयान दिया है, कांग्रेस को साफ तौर पर घेरा है, कांग्रेस पर निशाना साधा है। बंगाल चुनाव, असम चुनाव को लेकर साफ तौर पर कहा है कि कांग्रेस दिवालियापन की शिकार हो गई है। कहीं ना कहीं कांग्रेस की जो अस्थिरता है और जो कांग्रेस के बड़े नेता हैं, जिस तरह से उनके दौरों में कमी आई है, वो एक्टिव नहीं दिख रहे हैं। इसको लेकर बीजेपी राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने निशाना साधा। मैं बताना चाहूंगा कि जिस तरह से पश्चिम बंगाल में विधानसभा का चुनाव हो रहा है, 2 चरण के चुनाव हो चुके हैं, तीसरे चरण का चुनाव जो 6 अप्रैल को होना है, कहीं भी कांग्रेस नजर नहीं आ रही है। सीधी टक्कर बीजेपी और टीएमसी में चल रही है। नंदीग्राम सीट पर भी आपको बता दें कि नंदीग्राम सीट पर भी शुभेंदु अधिकारी और ममता बनर्जी के बीच जो टक्कर दिखाई दे रही है, कांग्रेस के प्रत्याशियों का कहीं नाम नहीं है। वहीं असम की बात की जाए तो असम में भी जो वहां के क्षेत्रीय दल हैं और बीजेपी, उन दोनों के बीच में टक्कर साफ तौर पर नजर आ रही है। लेकिन कांग्रेस की बात करें तो 5 राज्यों के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस कहीं भी हाल फिलहाल उतनी एक्टिव दिखाई नहीं दे रही है, क्योंकि राष्ट्रीय पार्टी सबसे पुरानी पार्टी है, तो उम्मीद ये की जा रही थी कि जो कांग्रेस है वो निकल कर सामने आएगी और जो उनके बड़े नेता हैं, चाहे वो राहुल गांधी की बात कर लें, चाहे प्रियंका गांधी की बात कर लें, ये लोग दौरे पे दौरा करेंगे। लेकिन जिस तरह से बीजेपी नेता, बीजेपी के बड़े नेता, चाहे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हो, चाहे वो गृह मंत्री अमित शाह हो, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह हो, या फिर राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा हो, जिस तरह से वो लोग लगातार पांचों राज्यों का दौरा कर रहे हैं, लगातार रैलियों को संबोधित कर रहे हैं, तो बड़ी चीज ये है कि बीजेपी जितनी एक्टिव नजर आ रही है तो बीजेपी को जो वो एक्टिव है उसका फायदा भी लगातार चुनावों में देखने को मिल रहा है। लेकिन कांग्रेस की कहीं ना कहीं बात करें तो कांग्रेस कहीं बैकफुट पर नजर आ रही है। वहीं साफ तौर पर जो है बीजेपी इस समय पर्यटन का मुद्दा उठा रही है कि जिन जिन राज्यों में कांग्रेस की सरकार है वहां पर्यटन जो है वो पर्यटन उद्योग वो डूबता जा रहा है। देखिए, बीजेपी हर पॉइंट पर, पॉइंट पर वो कांग्रेस को घेरना चाहती है। सबसे बड़ी बात अभी जो जेपी नड्डा ने कही भूपेन हजारिका को Bharat Ratna देने की, तो बीजेपी की जब सरकार बनी तो भूपेन हजारिका को जो है Bharat Ratna ने सम्मानित किया गया, लेकिन वही वो सवाल ये लगातार खड़े कर रही है कि जो है कांग्रेस ने अब तक Bharat Ratna क्यों नहीं दिया भूपेन हजारिका को।
जी
तो कहीं ना कहीं चाहे वो कला का क्षेत्र हो, पर्यटन का क्षेत्र हो, चाहे कोई भी क्षेत्र हो, बीजेपी लगातार कांग्रेस को निशाने पर लिए हुए और लगातार बीजेपी ये कोशिश कर रही है कि जो क्षेत्रीय दल हैं, अगर विधानसभा चुनावों की बात करें तो क्षेत्रीय दल हैं, क्षेत्रीय दलों से बीजेपी की लगातार टक्कर हो और कांग्रेस को कहीं ना कहीं साइडलाइन बीजेपी कर दे। और बीजेपी जो कांग्रेस के बड़े नेता हैं वो खुद इस तरह से एक्टिव नजर नहीं आने, चाहे आप किसी भी उत्तर प्रदेश की बात कर लें, चाहे उत्तर प्रदेश में कोई क्राइम हो या किसान आंदोलन हो, तुरंत कांग्रेस के नेता फ्रंट पर आते हैं और तुरंत बैकफुट पर नजर आते हैं। उसका कहीं ना कहीं सीधा फायदा जो है वो बीजेपी को मिल रहा है। और बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा का भी साफ तौर पर कहना है कि जिस तरह से कांग्रेस के नेता जो है पर्यटक की तरह घूमने आते हैं राज्यों में, तो कहीं ना कहीं बीजेपी को ये चीज मालूम है कि कांग्रेस की क्या कमी है और इसी कमी को वो बीजेपी लगातार उजागर कर रही है।
जी जी अजय जी, एक बयान में उन्होंने ये बात कही है कि असम की जनता बीजेपी के साथ है, मतलब कि उनको पूर्ण विश्वास हो चुका है इस बात का कि जो असम की जनता है वो पूरी तरह से बीजेपी के साथ है। वहीं अगर जनता की बात करें तो वो कांग्रेस पर विश्वास नहीं करती है। तो ये साफ तौर पर जेपी नड्डा के बयान में कहा गया है।
देखिए, असम की बात कर ले, असम में बीजेपी समर्थित सरकार है, सोनोवाल मुख्यमंत्री हैं, तो कहीं ना कहीं जहां पर बीजेपी की सरकार है वहां तो बीजेपी मजबूत चली रही है, जहां पर सरकार नहीं है वहां भी बीजेपी चाह रही है कि उसकी सरकार बन जाए। पश्चिम बंगाल की बात कर लें, देखिए पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी की सरकार है, ममता बनर्जी ने जो है लेफ्ट की सरकार को धता बताकर अपने आप को सत्ता में वो लाई थी, लेकिन कहीं ना कहीं बीजेपी अब लगातार टीएमसी से लगातार जो है वो प्रतिद्वंदिता कर रही है और लगातार जो है ये दावा कर रही है कि 200 से ज्यादा, बता दें पश्चिम बंगाल में 295 विधानसभा सीटें हैं और 200 से ज्यादा सीटों पर जो है वो बीजेपी जो है अपना दावा पेश कर रही है कि 200 से ज्यादा सीटें उसको मिलेगी। असम की बात कर ले तो असम में भी लगातार देखिए, असम में तो सरकार बीजेपी समर्थित है ही है, उनके मुख्यमंत्री सोनोवाल है, तो कहीं ना कहीं उसका फायदा तो उन्हें मिलना ही है। और फिर जिस तरह से बीजेपी के नेताओं की रैलियों में, चाहे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हो चाहे अमित शाह हो, जिस तरह से उनकी रैलियों में जो है जन समर्थन मिल रहा है, सैलाब लोगों का उमड़ रहा है, तो कहीं ना कहीं बीजेपी का जो कॉन्फिडेंस लेवल है बहुत हाई हुआ जा रहा है। और वहीं कांग्रेस की बात कर ले तो कांग्रेस का 5 राज्यों की अगर बात करें तो कांग्रेस का सबसे ज्यादा फोकस जो है वो केरल में है।
बिल्कुल
तो कहीं ना कहीं केरल के वायनाड से राहुल गांधी सांसद है, उनको लगता है कि केरल में जो है जो माइनॉरिटी है वो केरल में ज्यादा है, तो उनको कहीं ना कहीं लगता है कि केरल में हमें जो है सपोर्ट मिल जाएगा। लेकिन आपको बता दें कि केरल में भी बीजेपी अपने पांव पसार रही है, तो कहीं ना कहीं बीजेपी को साफ तौर पर मालूम है कांग्रेस की कमियां क्या है, उन कमियों को उजागर करके बीजेपी जो मिशन लोटस के तहत हर राज्य में कमल खिलाने की कोशिश कर रही है।
जी। तो वहीं अगर ये भी बात बोली गई है कि कांग्रेस सिर्फ घोटाले के वादे करती, मतलब अगर अभी तक जो कांग्रेस की जहां जहां सरकारें हैं वहां पर सिर्फ वो अपने जो जितने भी उन्होंने वादे किए हैं वो सिर्फ एक घोटाले में तब्दील है। उसके बाद सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस घोटाले की और जो गारंटी दे सकती है।
देखिए, राजनीतिक पार्टियों का देखिए एक हथकंडा तो ये होता है कि दूसरे की पार्टी को जो है वो दूसरे की पार्टी को निशाने पर लो, दूसरी राजनीतिक पार्टी पर ऐसे आरोप लगाओ कि खुद ब खुद उसका कॉन्फिडेंस लेवल कम हो जाए। देखिए, जिस तरह से कांग्रेस की जब केंद्र में सरकार थी तब लगातार 2G spectrum और कोयला घोटाला जो है इस तरह के आरोप लगे हुए थे, तो कहीं ना कहीं बीजेपी इस चीज को भुनाने की कोशिश कर रही है।
बिल्कुल
फिर जिन राज्यों में कांग्रेस की सरकारें, अगर वहां कोई भी घोटाला होता है तो बीजेपी तुरंत अपनी डायरी में नोट कर लेती है कि यहाँ पे घोटाला हुआ, उसको चुनाव में भुनाएंगे हम।
जी,
तो कहीं ना कहीं जो है राष्ट्रीय अध्यक्ष जो बीजेपी के जेपी नड्डा है, उनका साफ तौर पे ये कहना कि जहां कांग्रेस की सरकार है, अच्छा कांग्रेस भी इसी तरह की बीजेपी पे लगातार आरोप लगाती रही कि बीजेपी ने इस तरह के घोटाले किए, लेकिन जिस तरह से फ्रंट पर आके अपनी बात रखना और फ्रंट पर आके अपने आप को सुपीरियर बताना और दूसरे को बिल्कुल डाउन कर देना, तो बीजेपी के पास इस तरह के, देखिए बीजेपी के पास बड़े नेताओं की फौज है, कांग्रेस के पास भी फौज है, लेकिन जिस तरह से बीजेपी अपने नेताओं को भुनाने की कोशिश करती है और करती रही है, कांग्रेस उस तरह से अपने नेताओं को फ्रंट पे नहीं ला पा रही है।
बिल्कुल जी बिल्कुल अजय जी, जैसे कि मतलब सिर्फ कांग्रेस सिर्फ विकास के नाम पर वो सिर्फ घोटाले ही करती है और जहां जहां अगर उन्होंने विकास की बात कही है तो वहां पर वो विकास कर नहीं पाई है।
बिल्कुल बिल्कुल, देखिए कांग्रेस कहीं ना, देखिए कांग्रेस की सरकार और बीजेपी की सरकार की अगर बात करें तो कांग्रेस की सरकार जो है उतनी जगह नहीं है जितनी जगह बीजेपी की सरकारें हैं। बीजेपी चूंकि इस समय केंद्र में भी है और कई राज्यों में भी है, तो बीजेपी को इस चीज का फायदा लगातार मिलता है। वहीं मैं लगातार ये बात कह रहा हूं कि एक्टिव कौन है ज्यादा, चुनाव के समय भी अगर कोई राजनेता या राजनीतिक पार्टी, वो भी देश की सबसे पुरानी राजनीतिक पार्टी के नेता, वो एक्टिव ना हो पाए तो कहीं ना कहीं कमी उन्हीं की है और उसी कमी का फायदा BJP party जो है लगातार उठा रही है।
जी तो बहुत बहुत धन्यवाद अजय जी आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो हम आपको इस वक्त की बड़ी खबर बता रहे थे जहां पर जेपी नड्डा ने बड़ा बयान दिया है। कांग्रेस पर निशाना साधते हुए उन्होंने बताया कि कांग्रेस की सरकार जहां जहां पर जाती है वो वहां सिर्फ घोटाले की ही गारंटी देती है, विकास के नाम पर सिर्फ झूठे वादे ही बीजेपी करती, कांग्रेस करती है। तो ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं जहां पर जेपी नड्डा ने बड़ा बयान दिया है। वहीं तमिलनाडु से इस वक्त की बड़ी खबर, अमित शाह आज तमिलनाडु में करेंगे रोड शो, जनसभा को भी करेंगे संबोधित। तमिलनाडु में 6 अप्रैल को पड़ेंगे वोट। तो तमिलनाडु से हम आपको इस वक्त की बड़ी खबर बता रहे हैं जहां अमित शाह आज तमिलनाडु में रोड शो करेंगे। आपको बता दें कि इस दौरान जनसभा को भी संबोधित करेंगे। तमिलनाडु में 6 अप्रैल को वोट पड़ेंगे। तो ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं तमिलनाडु से, जहां अमित शाह आज तमिलनाडु में रोड शो करेंगे। आपको बता दें इसके साथ ही जनसभा को भी अमित शाह संबोधित करेंगे। तमिलनाडु में 6 अप्रैल को वोट पड़ेंगे।
तो तमिलनाडु से इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, जहां पर अमित शाह आज तमिलनाडु में रोड शो करेंगे। इसके साथ ही अमित शाह जनसभा को भी संबोधित करेंगे। वह तमिलनाडु में 6 अप्रैल को वोट पड़ेंगे। तो तमिलनाडु से इस वक्त की बड़ी खबर, अमित शाह आज तमिलनाडु में रोड शो करेंगे, जनसभा को भी संबोधित करेंगे अमित शाह। बता दें कि तमिलनाडु में 6 अप्रैल को वोट पड़ेंगे। तो ये बड़ी खबर तमिलनाडु से, जहां अमित शाह आज तमिलनाडु में रोड शो करेंगे। इसके साथ ही वो जनसभा को भी संबोधित करेंगे। आपको एक बार फिर से बता दें कि 6 अप्रैल को तमिलनाडु में वोट पड़ेंगे। तो ये तमिलनाडु से हम आपको इस वक्त की बड़ी खबर बता रहे हैं। अमित शाह आज तमिलनाडु में रोड शो करेंगे, वहीं जनसभा को भी संबोधित करेंगे अमित शाह। 6 अप्रैल को तमिलनाडु में वोट पड़ेंगे। तो बड़ी खबर तमिलनाडु से हम आपको बता रहे हैं, जहां पर आज अमित शाह रोड शो करेंगे। तो इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं हमारे संवाददाता अजय सिन्हा जी। तो अजय जी, क्या कुछ पूरी मामला सामने आ रहा है इस खबर को लेकर?
देखिए, आज अमित शाह जो गृह मंत्री हैं, केंद्रीय गृह मंत्री, उनका दौरा है तमिलनाडु का। आपको बता दें, तमिलनाडु की विधानसभा सीटें हैं, उन पर जो है 6 अप्रैल को चुनाव होना है, वोटिंग होनी है। उसको लेकर अमित शाह लगातार जो है तमिलनाडु को अपनी केंद्र में रखे हुए हैं। लगातार, चाहे पश्चिम बंगाल की बात कर लें, चाहे और जो 5 राज्य हैं पश्चिम बंगाल के साथ वहां दौरा कर रहे हैं, वहीं तमिलनाडु में भी जो है आज जो गृह मंत्री अमित शाह उनका दौरा है, उनके साथ तमिलनाडु प्रभारी जो है बीजेपी के सीटी रवि वो भी मौजूद हैं। और आपको बता दें कि कल रात में ही अमित शाह पहुंच गए थे। उन्होंने सड़क किनारे जो होटल है वहां पर खाना खाया। उसके बाद कहीं ना कहीं मतलब बीजेपी जो है वो अपने आप को जनता के बीच में दिखाने की पूरी तरह से कोशिश कर रही है। और आज जो चुनावी सभा है उनको वो संबोधित करेंगे, क्योंकि 6 अप्रैल को वोट डाले जाने हैं, इसको लेके भी बीजेपी जो है लगातार तैयारी कर रही है। और चाहे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बात कर लें, चाहे केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की बात कर लें, चाहे उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ की बात कर लें, ये जो नेता हैं, जो पोस्टर बॉय हैं बीजेपी के, वो लगातार जो है पांचों राज्यों में दौरा कर रहे हैं। और तमिलनाडु में भी जो है जो अन्ना द्रमुक सरकार है उसके खिलाफ जो है वो सामने है। और कहीं ना कहीं पूरी तरह से कोशिश कर रहे हैं कि बीजेपी की जो सरकार है वो तमिलनाडु में जो है फुल फ्लैश आए।
जी, तो अजय जी, और कौन से कार्यक्रमों का आयोजन होने वाला है तमिलनाडु में? जिस तरह से आज रोड शो भी करेंगे अमित शाह, तो क्या उसके अलावा भी कोई और कार्यक्रम में शामिल होंगे?
देखिए, उनका रोड शो भी है, उनकी रैली भी है जहां वो जनसभा को संबोधित करेंगे। देखिए, लगातार जो अमित शाह हैं वो बेबाक बयानी के लिए जाने जाते हैं, चाहे वो 2019 के लोकसभा चुनाव हो, चाहे वो 2017 के जो है विधानसभा चुनाव हो उत्तर प्रदेश के, अपनी बेबाक बयानी के लिए जाने जाते हैं।
बिल्कुल
और अमित शाह के लिए ये भी कहा जाता है कि वो राजनीतिक, बहुत बड़े राजनीतिक पंडित हैं। वो पहले ही ये चीज बता देते हैं कि कितनी सीटें किस राज्य में बीजेपी जीतने वाली है। सबसे बड़ी बात यह है कि छोटे से लेकर बड़े मुद्दे तक जो है वो अमित शाह अपने चुनावी रैलियों में उठाते हैं। वहीं हम बता दें कि अमित शाह ने तमिलनाडु में जो है डीएमके को महिला विरोधी बताया है और डीएमके नेता ए राजा, जो कि पहले 2G spectrum में भी उनका नाम आ चुका है और कांग्रेस के साथ वो जब कांग्रेस की सरकार थी तो केंद्र में मंत्री थे कैबिनेट स्तर के, वहां पर जो है अब जो तमिलनाडु में अच्छा खासा प्रभाव है डीएमके नेता ए राजा का, तो कहीं ना कहीं डीएमके नेता ए राजा और पूरी डीएमके पे अमित शाह ने भी निशाना साधा है कि माताओं बहनों का जो है ये जो है सम्मान नहीं करते हैं, माताओं बहनों का सम्मान नहीं करते हैं। तो कहीं ना कहीं छोटे से बड़े मुद्दे तक बीजेपी उठाती है और अमित शाह तो मुद्दों को उठाने में जो है माहिर हैं। और कहीं ना कहीं तमिलनाडु में आज रैली जो उनकी है और जो उनका रोड शो वो देखने वाला होगा, क्योंकि जिस तरह से उनको हर राज्य में जन समर्थन मिल रहा है, तो आज उम्मीद की जा रही कि बड़ा जन सैलाब इनकी रैली और इनके रोड शो में उमड़ सकता।
बिल्कुल जी बिल्कुल। वहीं क्या लगता है आपको अजय जी कि कोई बड़ा ऐलान भी कर सकते हैं अमित शाह?
देखिए, अभी चूंकि 6 अप्रैल को वोटिंग है तो कहीं ना कहीं बड़े ऐलान की उम्मीद तो की ही जा रही है और कहीं ना कहीं ये भी उम्मीद की जा रही है कि बड़ा ऐलान करके वो जनता को अपने पक्ष में करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि जनता भी ये सुनना चाहती है कि उनके जो नेता हैं जो चुनाव लड़ रहे हैं या जो चुनाव का प्रचार कर रहे हैं वो किस तरह से प्रचार करते हैं जनता के पक्ष में। तो कहीं ना कहीं बीजेपी के जो नेता हैं वो प्रचार करने में माहिर हैं, वो अपनी बेबाक बयानी के लिए जाने जाते हैं, खासतौर से अमित शाह की बात कर लें या योगी आदित्यनाथ की बात कर लें, तो जनता को बड़ी उम्मीद है।
जी
इसी के चलते जनता जो है वो अमित शाह और पीएम मोदी जैसे नेताओं की जो रैलियां हैं, जो जनसभाएं, उसमें शामिल होने के लिए उत्सुक रहती है।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद अजय जी आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो इस खबर पर हमारे साथ जुड़े थे अभी हमारे सहयोगी अजय सिन्हा जी। तो ये इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, जहां पर आज अमित शाह तमिलनाडु में रोड शो करने वाले हैं। आपको बता दें कि तमिलनाडु में 6 अप्रैल को वोट पड़ेंगे। वहीं किसान आंदोलन से जुड़ी इस वक्त की बड़ी खबर, राकेश टिकैत पर हमले का मामला, बीजेपी नेता पर लगा हमले का आरोप, बीजेपी नेता समेत 14 लोग गिरफ्तार। अलवर में हुआ था राकेश टिकैत पर हमला।
तो किसान आंदोलन से जुड़े इस वक्त की हम आपको बड़ी खबर बता रहे हैं। आपको बता दें कि राकेश टिकैत की गाड़ी पर हमला किया गया था। वहीं इस पूरे मामले में बीजेपी नेता पर हमले का आरोप लगा है। तो वहीं बड़ी खबर यह भी है कि बीजेपी नेता समेत 14 लोग गिरफ्तार किए गए हैं। तो ये पूरा मामला अलवर का था, जहां पर राकेश टिकैत पहुंचे थे और उनकी गाड़ी पर हमला किया गया था। वहीं आपको ये भी बता दें कि नरेश टिकैत ने भी महापंचायत का ऐलान किया है। बीती रात नरेश टिकैत ने पंचायत का ऐलान किया था। तो ये मामला पूरा अलवर का है, जहां पर राकेश टिकैत की गाड़ी पर हमला किया गया था। आपको बता दें कि ये बड़ी खबर किसान आंदोलन से जुड़ी हुई है, जहां राकेश टिकैत पर हमले का मामला सामने आया है। तो वहीं बीजेपी नेता पर इस पूरे मामले का आरोप लगा है। बीजेपी नेता समेत 14 लोग गिरफ्तार किए गए हैं। तो ये बड़ी खबर है इस वक्त की बता रहे हैं। वहीं इसी बीच उत्तराखंड से इस वक्त की बड़ी खबर, सीएम तीरथ सिंह रावत का बड़ा बयान, कोरोना वैक्सीनेशन पर दिया बयान, 100% वैक्सीनेशन देना पहला लक्ष्य। तो ये बड़ी खबर उत्तराखंड से हम आपको बता रहे हैं, जहां पर सीएम तीरथ सिंह रावत ने एक बड़ा बयान दिया है। आपको बता दें कि कोरोना वैक्सीनेशन को लेकर सीएम तीरथ सिंह का बड़ा बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि 100% वैक्सीनेशन देना पहला लक्ष्य है। तो ये बड़ी खबर उत्तराखंड से हम आपको बता रहे हैं, जहां सीएम तीरथ सिंह रावत का एक बड़ा बयान सामने आया है। उन्होंने कोरोना वैक्सीनेशन को लेकर एक बयान दिया है, जिसमें उन्होंने ये बात कही है कि 100% वैक्सीनेशन देना पहला लक्ष्य है। तो ये बड़ी खबर उत्तराखंड से बता रहे हैं आपको, जहां पर सीएम तीरथ सिंह रावत ने बड़ा बयान दिया कोरोना वैक्सीनेशन को लेकर, जिसमें उन्होंने ये बात कही है कि 100% वैक्सीनेशन देना पहला लक्ष्य है। वहीं इसी बीच इटावा से इस वक्त की बड़ी खबर, सरकारी राशन की कालाबाजारी का भांडाफोड़, ट्रैक्टर ट्रॉली से 250 बोरी सरकारी राशन बरामद, खाद्य अधिकारी की टीम ने पकड़ी कालाबाजारी, जसवंत नगर थाना क्षेत्र में पकड़ी गई कालाबाजारी। तो ये बड़ी खबर इटावा से बता रहे हैं हम आपको, जहां पर सरकारी राशन की कालाबाजारी का जो मामला है वो सामने आया है। आपको बता दें कि एक ट्रैक्टर ट्रॉली से 250 बोरी सरकारी राशन बरामद किया गया है। खाद्य अधिकारी की टीम ने यह कालाबाजारी पकड़ी है। बता दें आपको जसवंत नगर थाना क्षेत्र में यह पूरा मामला है, जहां पर कालाबाजारी का मामला जो है वो सामने आया है। सरकारी राशन की जो कालाबाजारी है उसका भांडाफोड़ हुआ है।
वहीं इसी बीच लखीमपुर से इस वक्त की बड़ी खबर, सरजू सहकारी चीनी मिल में फटा टैंक, टैंक फटने से सैकड़ों क्विंटल शीरा बर्बाद। पाइप में ट्रक चालक ने मारी थी टक्कर, बिना फिटनेस के ट्रक से काम लिया जा रहा। मिल अधिकारियों की लापरवाही आई सामने। निघासन के बेलराया में है चीनी मिल। तो ये बड़ी खबर लखीमपुर से है, जहां सरजू सहकारी चीनी मिल का टैंक फट गया है। आपको बता दें कि इस टैंक फटने से सैकड़ों क्विंटल जो शीरा है वो बर्बाद हो गया। वहीं ललितपुर से इस वक्त की बड़ी खबर, आर्थिक तंगी के चलते किसान ने दी जान। प्रशासन ने मृतक की आर्थिक स्थिति की ली जानकारी। तालबेहट कोतवाली क्षेत्र खांदी ग्राम की घटना। ललितपुर से हम आपको इस वक्त की बड़ी खबर बता रहे हैं, जहां आर्थिक तंगी के चलते किसान ने अपनी जान दे दी है। आपको बता दें कि प्रशासन ने मृतक की आर्थिक स्थिति की जानकारी ली है। ये पूरा मामला तालबेहट कोतवाली क्षेत्र के खांदी ग्राम का है। तो ये बड़ी खबर ललितपुर से बता रहे हैं हम आपको, जहां पर आर्थिक तंगी के चलते किसान ने अपनी जान दे दी। वहीं लखनऊ से इस वक्त की बड़ी खबर, प्रदीप तिवारी को दी गई बड़ी जिम्मेदारी। तो लखनऊ से इस वक्त की बड़ी खबर, प्रदीप तिवारी को दी गई बड़ी जिम्मेदारी। प्रदीप तिवारी लोहिया। तो वहीं इसी बीच मेरठ से इस वक्त की बड़ी खबर, दो बाइकों की भीषण टक्कर में दो की मौत। भीषण हादसे में 3 लोग गंभीर रूप से घायल। घायलों को अस्पताल में कराया गया भर्ती। दोनों शव पोस्टमार्टम के लिए भेजे गए। खरखौदा क्षेत्र के धीरखेड़ा इलाके का मामला। तो मेरठ से इस वक्त की हम आपको बड़ी खबर बता रहे हैं, जहां दो बाइकों की भीषण टक्कर में दो की मौत हो गई। वहीं अमेरिका में संदिग्ध आतंकी हमला, अमेरिकी संसद भवन की इमारत पर हमला। कार की टक्कर से पुलिस अधिकारी की मौत, पुलिस संदिग्ध आतंकी को किया ढेर। अमेरिकी उपराष्ट्रपति कमला हैरिस ने जताया दुख। तो इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं।
अमेरिका में संदिग्ध आतंकी हमला किया गया है। आपको बता दें, अमेरिकी संसद भवन की इमारत पर हमला किया गया है। कार की टक्कर से पुलिस अधिकारी की मौत हो गई है। वहीं पुलिस ने संदिग्ध आतंकी को ढेर कर दिया। इस पूरे मामले में अमेरिकी उपराष्ट्रपति कमला हैरिस ने दुख जताया है, तो वहीं राष्ट्रपति बाइडन ने भी दुख जताया है। तो ये बड़ी खबर अमेरिका से, जहां अमेरिका में संदिग्ध आतंकी हमला किया गया है। फिलहाल रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, आप कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए Prime Tv.